SNLIVE, सच सबसे आगे।
सिवान में पुजारी को अपराधियों ने मारी गोली, हालत गंभीर। लोगों के घर से पूजा कर लौट रहे थे तभी हुई वारदात, PMCH refer. Siwan में बुधवार की देर रात अपराधियों ने एक पुजारी को गोली मार दी। गोली पुजारी के पेट में लगी है, इससे उनकी स्थिति गंभीर बनी हुई है। घटना के बाद पीड़ित को सिवान सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां चिकित्सकों ने स्थिति गंभीर बताते हुए पटना PMCH refer कर दिया है। घटना रघुनाथपुर थाना क्षेत्र के मीरपुर गांव के पास हुई। घायल पुजारी की पहचान रघुनाथपुर थाना क्षेत्र के सुल्तानपुर मोती छापर गांव निवासी विद्याशंकर पांडे के 50 वर्षीय पुत्र हरिनाथ पांडे के रूप में हुई है। घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि पुजारी हरिनाथ पांडे लोगों के घरों से पूजा कराकर अपने घर लौट रहे थे। वह रघुनाथपुर थाना क्षेत्र के मीरपुर गांव के समीप पहुंचे ही थे कि एक बाइक पर सवार होकर 3 की संख्या में पहुंचे नकाबपोश बदमाशों ने उन्हें घेर लिया और उनके ऊपर गोली चलानी शुरू कर दी। बता दें कि पुजारी के पेट में गोली लगने के बाद वह वहीं पर मूर्छित होकर गिर गया। वहीं घटना के बाद बेखौफ अपराधी हथियार लहराते हुए वहां से भाग निकले। हालांकि पुजारी को गोली मारने का कारण क्या हो सकता है, अभी तक इसका खुलासा नहीं हो पाया है। इधर घटना की जानकारी के बाद रघुनाथपुर थाने की पुलिस मौके पर पहुंचकर मामले की जांच में जुट गई है। पुलिस आसपास से लगे सीसीटीवी फुटेज से फुटेज खंगाल रही है ताकि अपराधियों का शिनाख्त हो सके और उन्हें जल्द से जल्द पकड़ा जा सके। बता दें कि सिवान जिले में लगातार गोलीबारी, लूट और डकैती से यहां के व्यवसायी और स्थानीय नागरिक काफी भयभीत है। 2 दिन पहले बेखौफ अपराधियों ने एक बुलेट बाइक सवार शख्स के सीने और पेट में तकरीबन 5 गोलियां मारी थी, जिसे पटना PMCH refer कर दिया गया। 2 दिन पहले बेखौफ अपराधियों ने एक बुलेट बाइक सवार शख्स के सीने और पेट में तकरीबन 5 गोलियां मारी थी, जिसे पटना PMCH refer कर दिया गया था। यह वारदात मेरवा थाना क्षेत्र के लक्ष्मीपुर ओवरब्रिज के समीप घटित हुई थी, जिसमें पीड़ित की पहचान गुठनी थाना क्षेत्र के खड़खड़िया गांव निवासी जगन्नाथ तिवारी का 45 वर्षीय पुत्र रमेश तिवारी के रूप में हुई थी।
देश और दुनिया की ऐसी ही खबरों को पाने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। और हाँ, अगर आप वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें और अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने कमेंट जरूर।